आरपीसी की ओर से जारी उत्तर तालिका हिंदी 13 सितंबर 2021 समय 9 बजे से 12 बजे के बीच में जो पेपर हुआ था, पूरे 100 प्रश्न हैं। पेपर कोड की बात करें तो जीरो वन और वर्ग जो बना हुआ है वो पेपर हम आपको सॉल्यूशन करवाएंगे। तो पूरा पेपर आपको हम सॉल्यूशन कराएंगे विथ ऑफिशियली उत्तर की के साथ। तो आप कॉपी और पेन लेकर के अपना मिलान जरूर कर लें। कितने नंबर आपके बन रहे हैं तो वो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो शुरू करते हैं पहले प्रश्न की ओर। और पहला प्रश्न पूछा गया था, इनमें से किस शब्द में इन प्रत्यय नहीं है, यानी कि कौन से शब्द में इन प्रत्यय नहीं है। तो इसका पहले प्रश्न का उत्तर जो इन्होंने माना है वो गमगीन, ऑप्शन नंबर तीन माना है। बात करें दूसरे प्रश्न की तो दूसरा प्रश्न है, इन किस शब्द में लय प्रत्यय नहीं है। दो नंबर प्रश्न, किस शब्द में लय प्रत्यय नहीं है, तो इन्होंने माना है अतल, इसका सही उत्तर माना है अतल में कोई भी लय प्रत्यय नहीं है। प्रश्न संख्या नंबर तीन, किस शब्द में गार प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है, तो यहाँ ऑप्शन नंबर एक इन्होंने सही माना है, सनाना गार। चौथा प्रश्न, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द नहीं है, कौन सा शब्द है वो तत्सम नहीं है, तो त्योहार, ऑप्शन नंबर तीन इन्होंने माना है वो तत्सम नहीं है, ये तद्भव है, त्योहार में दो मात्रा होगी। पांच नंबर प्रश्न, किस विकल्प में सभी शब्द तत्सम है। पांचवा प्रश्न, तो इन्होंने तत्सम शब्द में बात करें तो दंड, शिर और शाक, ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर माना है। प्रश्न संख्या नंबर छः, इनमें से किस शब्द में कोई उपसर्ग नहीं है, यानी कि छः नंबर में कोई उपसर्ग नहीं है, तो यहाँ बात करें तो बेलदार, ऑप्शन नंबर दो इन्होंने इसका सही उत्तर माना है। प्रश्न संख्या नंबर सात की बात करें तो किस विकल्प में तत्सम और तद्भव दोनों प्रकार के शब्द समाहित है। प्रश्न संख्या नंबर सात, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, आंक, काक और आम। प्रश्न संख्या नंबर आठ, निम्नलिखित में से देश शब्द है, देश शब्द की बात कही है तो यहाँ इसका ऑप्शन नंबर तीन टेटुआ, ऑप्शन नंबर तीन सही उत्तर हो जाएगा। नौ नंबर प्रश्न की बात करें तो किस वाक्य में विदेशी मूल के शब्द नहीं है। प्रश्न संख्या नंबर नौ, तो वे सदैव सच बोलता है, तो यहाँ कोई भी विदेशी मूल का शब्द इसमें नहीं आया हुआ है। प्रश्न संख्या नंबर दस की बात करें तो किस विकल्प में कोई भी शब्द विदेशी मूल का नहीं है। एक बार फिर कोई विदेशी मूल का शब्द नहीं है, तो यहाँ प्रश्न संख्या नंबर दस का ऑप्शन नंबर दो सही माना, अकेला और साहस शब्द है जिसमें कोई भी विदेशी मूल का शब्द नहीं है। प्रश्न संख्या नंबर ग्यारह, किस विकल्प में सभी शब्द तद्भव है, तो तद्भव की बात करें तो छकड़ा, काजल और खेत, ऑप्शन नंबर चार इसका सही उत्तर माना गया है।
प्रश्न संख्या नंबर बारह की बात करें तो इनमें विशेषण से बनी भाववाचक संज्ञा नहीं है। प्रश्न संख्या नंबर बारह तो ऑप्शन नंबर चार इन्होंने सही माना है, ममता है वो भाववाचक संज्ञा नहीं है, बाकी सभी भाववाचक संज्ञा है जो विशेषण से बनी है। प्रश्न संख्या नंबर तेरह, इनमें क्रिया से बनी भाववाचक संज्ञा नहीं है। तेरह का क्रिया से बनी भाववाचक संज्ञा नहीं है तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही उत्तर माना है, खटाई। प्रश्न संख्या नंबर चौदह, गुणवाचक विशेषण से संबंधित वाक्य कौन सा है? गुणवाचक विशेषण से संबंधित वाक्य कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर तीन इन्होंने इसका सही उत्तर माना है, हमें कपटी व्यक्ति से दूर रहना चाहिए। प्रश्न संख्या नंबर पंद्रह, किस वाक्य में क्रिया सकर्मक रूप में प्रयुक्त हुई है? पंद्रह नंबर प्रश्न में ऑप्शन नंबर चार इसका उत्तर सही माना है, पतंग, वह पतंग उड़ा रहा है, यानी कि प्रश्न संख्या नंबर पंद्रह का चार नंबर उत्तर वह पतंग उड़ा रहा है सही उत्तर माना है। प्रश्न संख्या नंबर सोलह की बात करें, किस विकल्प में सभी संज्ञा शब्द क्रिया शब्दों से निर्मित है? सोलह नंबर प्रश्न का ऑप्शन नंबर एक भूल और हंसी क्रिया शब्दों से निर्मित उत्तर माना गया है। प्रश्न संख्या नंबर सत्रह की बात करें, क्रिया विशेषण रहित वाक्य कौन सा है? क्रिया विशेषण रहित वाक्य ऑप्शन नंबर दो माना है, वह अपनी कक्षा का सबसे होशियार विद्यार्थी है। प्रश्न संख्या नंबर अट्ठारह, किस वाक्य में संबंध सूचक अव्यय का प्रयोग हुआ है? यानी कि कौन सा वाक्य है जिसमें संबंध सूचक अव्यय का प्रयोग हुआ है? अट्ठारह नंबर प्रश्न का तो ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर माना है, अपराधी ने पुलिस के सामने झूठ बोला। प्रश्न संख्या नंबर उन्नीस, विस्मयादि बोधक शब्दों के संबंध में कौन सा कथन सही है? यानी कि कौन सा ऑप्शन है जो विस्मयादि बोधक शब्दों के संबंध में कथन सही है? तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर चार, ये प्राय है वाक्य के आरंभ में आते हैं, ऑप्शन नंबर चार सही माना है। बीसवें प्रश्न की बात करें, किस वाक्य में निपात का प्रयोग नहीं हुआ है? तो प्रश्न संख्या नंबर बीस में कौन सा निपात का प्रयोग नहीं हुआ है? तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर माना है, मुझे एक गिलास दूध चाहिए। प्रश्न संख्या नंबर 21 की बात करें, किस वाक्य में क्रिया अकर्मक रूप में प्रयुक्त हुई है? प्रश्न संख्या नंबर 21 है तो इसका ऑप्शन नंबर एक सही माना है, वह बिना बात ही हंस रही है, ऑप्शन नंबर एक सही माना है। प्रश्न संख्या नंबर 22 की बात करें, किस विकल्प में सभी विशेषण शब्द संज्ञा शब्दों से बने हैं, संज्ञा शब्दों से बने हैं, कौन से विशेषण है? जो प्रश्न संख्या नंबर 22 की बात करें तो इसका ऊपर उत्तर तीन नंबर ऑप्शन सही माना है, पीड़ित और दयनीय। प्रश्न संख्या नंबर चौबीस तेईस की बात करें, निम्नलिखित में से नदी का पर्यायवाची नहीं है। प्रश्न संख्या नंबर तेईस की बात करें तो सरसी इसका सही उत्तर माना है ऑप्शन नंबर एक। चौबीस की बात करें, किस विकल्प में सभी शब्द पेड़ के पर्यायवाची है? यानी कि चौबीस की बात करें तो ऑप्शन नंबर चार विपट विटप और द्रुम यानी कि पेड़ के पर्यायवाची है, ऑप्शन नंबर चार सही माना है। पच्चीस की बात करें, किस विकल्प में परस्पर पर्यायवाची शब्द नहीं है? प्रश्न संख्या नंबर पच्चीस की, तो ऑप्शन नंबर दो उन्होंने सही माना है, कपोत और पिक जो कि परस्पर पर्यायवाची नहीं है, कपोत और पिक, ऑप्शन नंबर दो। छब्बीस की बात करें, किस वाक्य में निपात का प्रयोग हुआ है? कौन से वाक्य में निपात का प्रयोग हुआ है? छब्बीस प्रश्न में दो नंबर उत्तर इसका सही माना है, मुझे आने तो दो। प्रश्न संख्या नंबर सत्ताईस की बात करें, किस विकल्प में विलोम शब्द युग्म नहीं है? कौन सा है जिसमें विलोम शब्द युग्म सही नहीं है? संग्रह और परिग्रह, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर माना है। अट्ठाईस की बात करें, निम्नलिखित में से विलोम युग्म है, अट्ठाईस नंबर प्रश्न की बात करें तो उत्तर नंबर चार सुकर और दुष्कर इसका सही उत्तर माना है। उनतीस की बात करें, किस विकल्प में समश्रुत भिन्नार्थक शब्दों का अर्थ भेद सही नहीं है? उनतीस का ऑप्शन नंबर एक वृंत और वृंद समूह और डंठल जो सही नहीं माना है, ऑप्शन नंबर एक उनतीस का। तीस की बात करें, किन समश्रुत शब्दों का अर्थ भेद सही नहीं है? तीस नंबर की बात करें तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही उत्तर माना है, चीर और चिर, वस्त्र और दीर्घकाल सही नहीं है। परिच्छद और परिच्छेद शब्दों का सही अर्थ भेद इकतीस नंबर की बात करें तो इन्होंने इकतीस नंबर का एक नंबर उत्तर माना है, आवरण और अनुभाग, इकतीस नंबर का ऑप्शन नंबर एक सही है। बत्तीस की बात करें, किस विकल्प में शब्द परस्पर विलोम नहीं है? यानी बत्तीस नंबर की बात करें तो ऑप्शन नंबर चार श्लाघनीय और प्रशंसनीय विलोम शब्द नहीं है। तैतीस की बात करें, ऐसा रोग जो छूने मात्र से फैलता हो इसके लिए सार्थक शब्द होगा। तैतीस नंबर की ऑप्शन नंबर एक सही माना है, संक्रामक रोग। चौंतीस की बात करें, ज्ञान प्राप्ति की इच्छा रखने वाला वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द चौंतीस का, तो चौंतीस का जिज्ञासु इसका उत्तर नंबर तीन सही माना है। पैंतीस की बात करें, कही हुई बात को फिर से कहना वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द की बात करें तो पैंतीस नंबर का प्रश्न संख्या नंबर पैंतीस का उत्तर नंबर दो सही माना है, पिष्ट पेषण ऑप्शन नंबर दो सही माना है। छत्तीस की बात करें, निम्नलिखित में से किस वाक्य में संप्रदान कारक के परसर्ग विभक्ति चिन्ह का प्रयोग हुआ है? तो छत्तीस नंबर का ऑप्शन नंबर एक सही माना है, राम के हित लक्ष्मण बन गए थे, ऑप्शन नंबर एक सही माना है। सैंतीस की बात करें, जिसका आचरण अच्छा हो वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द, सैंतीस की बात करें तो सदाचारी ऑप्शन नंबर चार इसका सही माना है। अड़तीस नंबर प्रश्न की बात करें, इनमें से किस विकल्प के सभी शब्द स्त्रीलिंग है? अड़तीस नंबर प्रश्न की बात करें तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही माना है, इमली, चांदी और लौकी।
उनतालीस, किस विकल्प में कोई भी शब्द स्त्रीलिंग नहीं है? उनतालीस की बात करें तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही माना है, नींबू, दही और केला स्त्रीलिंग नहीं है। चालीस की बात करें कौन सा शब्द सदैव एक वचन में प्रयुक्त होता है, तो चालीस नंबर की बात करें तो आकाश इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक माना है। इकतालीस की बात करें किस वाक्य में मध्यम पुरुष का प्रयोग नहीं हुआ है? फोर्टी वन की बात करें तो यहाँ ऑप्शन नंबर तीन इसका उत्तर सही माना है, हम अपने आप को भूल गए। बयालीस की बात करें हिमालय से अनेक नदियां निकलती है, इस वाक्य में किस कारक के परसर्ग का प्रयोग हुआ है? प्रश्न संख्या नंबर बयालीस का उत्तर नंबर तीन अपादान कारक इसका सही उत्तर माना है। तैंतालीस की बात करें किस विकल्प में समश्रुत बिनार्थक शब्दों के अर्थ सुमिलित है, यानी कि तैंतालीस का ऑप्शन नंबर तीन सही माना है, सर्वथा और सर्वदा सब तरह से सदैव या हमेशा, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही माना है। निश्चयार्थ वृत्ति का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है? चौवालीस नंबर की प्रश्न की बात करें तो चौवालीस का उत्तर नंबर दो इन्होंने सही माना है, बच्चे ने पुस्तक पढ़ ली। आवर्ती पैंतालीस नंबर, आवर्ती मूलक पक्ष से संबंधित वाक्य कौन सा है? पैंतालीस की बात करें तो प्रश्न संख्या नंबर चार इसका पैंतालीस का उत्तर सही माना है, वह स्कूल जाता है। छियालीस की बात करें तो कृतवाच्य से संबंधित वाक्य की बात करें, प्रश्न संख्या नंबर छियालीस का तीन नंबर उत्तर सही माना है, लड़का पढ़ रहा है। सैंतालीस की बात करें तो किस विकल्प में समश्रुत बिनार्थक शब्दों के अर्थ सुमिलित नहीं है? सैंतालीस की बात करें तो सैंतालीस का ऑप्शन नंबर दो सही माना है, जठर और और जरठ, ज्येष्ठ या बड़ा या बूढ़ा, इसका उत्तर ऑप्शन नंबर दो सही माना है सैंतालीस का। अड़तालीस की बात करें तो कौन सा कथन सही नहीं है? अड़तालीस की बात करें कौन सा कथन सही नहीं है तो ऑप्शन नंबर तीन इन्होंने सही माना है, कर्मवाच्य अकर्मक और सकर्मक दोनों क्रियाओं में होता है, ये इन्होंने इसका सही उत्तर माना है। उनचास की बात करें कौन सा कथन गलत है तो उनचास नंबर में ऑप्शन नंबर दो वाक्य में प्रयुक्त क्रिया को उद्देश्य और कर्ता को विधेय कहते हैं, ये ऑप्शन नंबर दो सही माना है। पचास की बात करें किस विकल्प में सभी शब्द शुद्ध है? पचासवें नंबर की बात करें तो ऑप्शन नंबर दो तंदुरुस्त, मद्देनजर और चारागाह इन्होंने उत्तर सही माना है। इक्यावन की बात करें किस वाक्य में भाववाच्य नहीं है तो इक्यावन का ऑप्शन नंबर दो वह प्रतिदिन स्कूल नहीं जाता, ऑप्शन नंबर दो इन्होंने सही माना है। बावन की बात करें इनमें वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध नहीं है तो बावन का ऑप्शन नंबर चार इन्होंने सही माना है, दृष्टा। तिरपन की बात करें वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द तो यहाँ तिरपन का इन्होंने ऑप्शन नंबर दो सही माना है, दंपत्ति। चौवन की बात करें इनमें कौन, इनमें विलोम शब्द युग्म नहीं है, यानी कि चौवन की बात करें तो ऑप्शन नंबर चार हार और परिहास इन्होंने इसका उत्तर नंबर सही माना है। पचपन इनमें विलोम शब्द युग्म नहीं है। पचपन की बात करें तो इन्होंने ऑप्शन नंबर तीन वेतनिक और सवेतनिक इसका उत्तर सही माना है। छप्पन की बात करें, किस विकल्प में सभी शब्द अशुद्ध है? छप्पन नंबर की बात करें तो ऑप्शन नंबर तीन दातव्य और भवनिष्ठ इसका उत्तर सही माना है। अट्ठावन की बात करें, सॉरी सत्तावन की बात करें, सत्तावन नंबर प्रश्न, संयुक्त वाक्य का उदाहरण कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर तीन इन्होंने सही माना है। मैं आगे बढ़ गया और वह पीछे रह गया, संयुक्त वाक्य का उदाहरण है। अट्ठावन की मैंने लड़के को पुस्तक पढ़ाई, उपयुक्त वाक्य में प्रयुक्त क्रिया का भेद। अट्ठावनवें प्रश्न की बात करें तो ऑप्शन नंबर चार माना है, द्विकर्मक क्रिया इन्होंने इसका उत्तर माना है। उनसठ इनमें से संयुक्त वाक्य कौन सा है? उनसठ नंबर की बात करें ऑप्शन नंबर एक इन्होंने इसका सही माना है, वह आगे बढ़ गया लेकिन परिवार पीछे रह गया, ऑप्शन नंबर एक उनसठ का सही माना है। साठ की बात करें, निम्नलिखित में से सरल या साधारण वाक्य कौन सा है? साठ नंबर प्रश्न की बात करें तो ऑप्शन नंबर चार इन्होंने सही माना है, दिन का थका हुआ आदमी रात को खूब सोता है। इकसठ नंबर प्रश्न की बात करें, व्याकरण की दृष्टि से गलत कथन कौन सा है? प्रश्न संख्या नंबर इकसठ की बात करें, ऑप्शन नंबर चार इन्होंने सही माना है, सर्वनाम और क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं, ऑप्शन नंबर चार सही माना है। बासठ की बात करें, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो बासठ प्रश्न का इन्होंने उत्तर माना है दो नंबर, साहित्य और समाज का घनिष्ठ संबंध। तिरसठ की कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो तिरसठ का दो नंबर उत्तर इन्होंने सही माना है, वे बुरे आदमी नहीं है। चौंसठ की बात करें, व्याकरण की दृष्टि से कौन सा कथन सही नहीं है? सिक्सटी फोर की बात करें तो ऑप्शन नंबर तीन इन्होंने सही माना है, किसी भी वाक्य में कर्ता और कर्म का होना आवश्यक होता है, ऑप्शन नंबर तीन सही माना है। पैंसठ की बात करें, कौन सा वाक्य शुद्ध है? सिक्सटी फाइव पैंसठ प्रश्न नंबर की बात करें तो ऑप्शन नंबर चार इन्होंने सही माना है, मुझे शिक्षाप्रद कहानियों की पुस्तक चाहिए। छियासठ नंबर की बात करें, कौन सा कथन वाक्य कौन सा वाक्य शुद्ध नहीं है? तो 66 का प्रश्न संख्या नंबर 66 का एक नंबर ऑप्शन सही है, बेफालतू बात मत करो। सड़सठ की बात करें, कौन निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य है? 67 की बात करें तो तीन नंबर उत्तर इसका सही है, हमारे देश में अनेक रमणीय स्थल है। अड़सठ की बात करें, आदि और आदि शब्द युग्म का सही अर्थ, तो 68 का ऑप्शन नंबर दो आरंभ और अभ्यस्त हो जाएगा। उनहत्तर की बात करें, किस विकल्प में शुद्ध वाक्य है? उनहत्तर नंबर की बात करें, ऑप्शन नंबर चार अश्वमेघ घोड़ा पकड़ा गया, ऑप्शन नंबर चार सही माना है। सत्तर की बात करें, निम्नलिखित में गलत कथन कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर दो इन्होंने सही माना है, जिन वाक्यों में प्रश्नवाचक शब्दों का अर्थ संबंधवाचक शब्दों जैसा होता है उनके अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर दो सही माना है सत्तर का। इकहत्तर की बात करें, तो माँ ने बच्चों के लिए झगड़े, माँ ने बच्चों के झगड़े को पड़ोसियों में सिर फुटोल करवा दी। उपयुक्त वाक्य में रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त मुहावरा कौन सा आएगा? इकहत्तर की बात करें तो ऑप्शन नंबर चार, तिल का ताड़ बनाकर। बहत्तर नंबर की बात करें, सिर मुंडवाते ही ओले पड़ना, उपयुक्त मुहावरे का भावार्थ क्या है? तो ऑप्शन नंबर तीन, कार्य आरंभ होते ही विघ्न पड़ जाना। तिहत्तर की बात करें, गागर में सागर भरना, तो यहाँ तिहत्तर का तीन नंबर ऑप्शन इन्होंने सही माना है, बहुत कम शब्दों में महत्वपूर्ण बात का कहना। चौहत्तर की बात करें, कमजोर द्वारा शक्ति प्रदर्शन करना, नष्ट होने के करीब पहुंचना, भावार्थ से संबंधित लोकोक्ति या मुहावरा कौन सा है? सेवेंटी फोर का तीन नंबर, चींटी के पर निकलना, उत्तर सही माना है। पचहत्तर की बात करें, अत्यधिक परिश्रम से आरंभ किए व्यापार में बहुत कम लाभ होने पर हताश उद्यमी ने कहा, वाक्य के लिए रिक्त स्थान में प्रयुक्त लोकोक्ति। पचहत्तर नंबर की बात करें तो यहाँ ऑप्शन नंबर दो, खोदा पहाड़ और निकली चुईया। छिहत्तर नंबर, एक तो केला दूजे नीम चढ़ा, लोकोक्ति का उपयुक्त भावार्थ कौन सा है? तो छिहत्तर नंबर का सही उत्तर माना है छिहत्तर, एक तो केला दूजे नीम चढ़ा, लोकोक्ति का सही भावार्थ की बात करें तो ऑप्शन नंबर चार, कुसंग से बुरे का अधिक बुरा हो जाना। सतहत्तर नंबर की बात करें, किस मुहावरे का भावार्थ सही नहीं है? सेवेंटी सेवन की बात करें तो ऑप्शन नंबर एक सही माना है, घड़ों पानी पड़ना, बहुत वर्षा होना, इसका सही उत्तर माना। अठहत्तर, आग बुगला होने का भावार्थ की बात करें तो ऑप्शन नंबर तीन इन्होंने अत्यधिक क्रोध करना सही उत्तर माना है, ऑप्शन नंबर तीन। उनासी की बात करें, अपने पैरों पर खड़े होना भावार्थ का सही अर्थ क्या है? तो ऑप्शन नंबर दो सही माना है, आत्मनिर्भर होना। अस्सी की बात करें, किस विकल्प में हिंदी परिभाषिक शब्द का सही प्रयोग हुआ है? एटी अस्सी प्रश्न की बात करें, ऑप्शन नंबर एक सही माना है, तुष्टिकरण। इक्यासी की बात करें, किस विकल्प में हिंदी परिभाषिक शब्द का सही प्रयोग नहीं हुआ है? इक्यासी की बात करें, ऑप्शन नंबर तीन महाधिवक्ता, ऑप्शन नंबर इन्होंने सही माना है, ऑप्शन नंबर तीन इक्यासी का। बयासी, किस विकल्प में लोकोक्ति का भावार्थ असंगत है? तो बयासी का उत्तर ऑप्शन नंबर एक माना है, चोर की दाढ़ी में तिनका, यानी अपराधी का निशंक होना, बयासी का ऑप्शन नंबर एक सही माना है। और तिरासी की बात करें तो जुडिशियंस के लिए समकक्ष हिंदी परिभाषिक शब्द की बात करें, तिरासी का चार नंबर ऑप्शन सही माना है, क्षेत्राधिकार। अप्रोच चौरासी की बात करें यहाँ तो अप्रोच शब्द का असंगत परिभाषिक शब्द कौन सा है? चौरासी नंबर की बात करें तो यहाँ ऑप्शन नंबर चार सिफारिश सही उत्तर माना गया है। पचासी की बात करें, अथॉरिटी शब्द का सुसंगत परिभाषिक शब्द नहीं है, तो यहाँ पचासी का ऑप्शन नंबर तीन लेखीय अधिकार ऑप्शन नंबर तीन सही माना है। छियासी की बात करें, किस विकल्प में सुसंगत परिभाषिक शब्द नहीं है, छियासी की बात करें तो ऑप्शन नंबर एक सही माना है इन्होंने, आयात और निर्यात का, ट्रांसपोर्ट का शब्द आयात निर्यात नहीं है, इसका ऑप्शन नंबर एक सही माना है। सतासी की बात करें, किस विकल्प में गलत परिभाषिक शब्द है, सतासी की बात करें तो यहाँ सतासी का ऑप्शन नंबर दो यानी कि प्रशिक्षण इसका उत्तर सही माना है। अठासी की बात करें तो अठासी ग्रोस मिसकॉन्डक्ट के लिए समकक्ष हिंदी परिभाषिक शब्द होगा। अठासी का सही उत्तर ऑप्शन नंबर दो माना है, घोर कदाचार। उनासी की बात करें, किस विकल्प में किस विकल्प की संधि सही नहीं है, उनासी की बात करें तो ऑप्शन नंबर एक सही माना है, तत् धन उपरांत तदुपरांत सही नहीं है, ऑप्शन नंबर एक सही माना है। नब्बे की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द संधि रहित है, नब्बे की बात करें तो ऑप्शन नंबर चार सत धन चरित्र यानी सचरित्र, इसका ऑप्शन नंबर सॉरी नब्बे का निम्नलिखित में कौन सा संधि संधि रहित है तो चार फल स्वरूप इसका सही उत्तर माना गया, नब्बे का चार। इक्यानवे की बात करें, किस शब्द का संधि विच्छेद सही नहीं है, इक्यानवे की बात करें तो ऑप्शन नंबर दो इन्होंने सही माना है, अद्योपरांत यानी आदि धन उपांत, ये ऑप्शन नंबर दो इसका सही उत्तर माना है। बानवे की बात करें, इनमें से कौन सा संधि शब्द सही नहीं है, बानवे की बात करें तो यहाँ ऑप्शन नंबर एक रवि धन इंद्र रविंद्र, जिसकी बड़ी मात्रा होनी चाहिए थी छोटी लिखी है, ये सही नहीं है, ऑप्शन नंबर एक। तिरानवे की बात करें, इनमें से कौन सा संधि शब्द गलत है, तो तिरानवे की बात करें तो ऑप्शन नंबर चार सत धन मार्ग सदमार्ग इसका ऑप्शन नंबर सही माना है, तिरानवे का चार। चौरानवे निम्नलिखित में से किस शब्द का की संधि सही है, चौरानवे में कौन सी संधि सही है, तो ऑप्शन नंबर तीन शीत धन ऋतु शीत ऋतु, इन्होंने ऑप्शन नंबर तीन सही माना है। पिचानवे की बात करें, किस विकल्प में कर्मधारय समास नहीं है, तो पिचानवे में ऑप्शन नंबर तीन आप बीती ऑप्शन सही माना है। छियानवे की बात करें, निम्न इनमें से किस विकल्प में तत्पुरुष समास है, छियानवे की बात करें तो यहाँ ऑप्शन नंबर चार तुलसीकृत ऑप्शन नंबर चार सही माना है। सतानवे की बात करें, किस विकल्प में द्वंद्व समास नहीं है, सतानवे की बात करें तो ऑप्शन नंबर एक परम पिता इसका सही उत्तर माना है। अठानवे की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उपसर्ग रहित है, अट्ठानवे की बात करें ऑप्शन नंबर एक आसन इसका सही उत्तर माना है। निन्यानवे की बात करें, किस शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों प्रयुक्त हुए, निन्यानवे में ऑप्शन नंबर तीन अधिकारी इसका सही उत्तर माना है। सोवा और अंतिम प्रश्न हिंदी तेरह तारीख का, तो द्वंद्व समास का उदाहरण कौन सा है? सोलहवें प्रश्न का ऑप्शन नंबर दो माना है शीतोषण, शीतोषण ऑप्शन नंबर दो सही माना है। तो आपको बता दें ये था 13 सितंबर 2021 को पहली पारी यानी कि हिंदी का पेपर, जिसके पूरे उत्तर हमने आपको बताए हैं। आप अपना स्कोर जांच लें और पेपर के साथ मिलान जरूर कर लें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं। इसी ही प्रकार के वीडियोज़ हम आपको लगातार उपलब्ध करवाते रहेंगे और सभी पारियों के वीडियोज़ हम आपको उपलब्ध करवाएंगे। अगला वीडियो हमारा जीके से संबंधित होगा, तो आप वीडियो को ज़रूर देखना ना भूलें और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपके हिंदी में कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।